धनबाद के नई दिली CISF कैम के समीब मारपिट की घटना हुई भोला रजक और उसकी माने पुर्व में किरायदार रहे अरुन कुमार पासवान पर मारपिट का आरोप लगाया है उन्होंने कहा कि अरुन पासवान घर से नगदी और जेवर भी ले गए आरोप ये भी है कि एक कार से तीन लोग आए और भोला रजक के साथ मारपिट की भोला रजक ने अपने सरीर के जखम के निशान दिखाए बता दे कि पुर्व में रह रहे भाड़ेदार के दुआरा घर की चाभी को लेकर विवाद था मामले में भोला रजक और उसकी मा ने धनबाद सीटी एसपी से नयाई की गुहार लगाई है वहीं धनसार थाना प्रभारी जैराम प्रशाद ने कहा कि दोनों और से मामला दर्श किया गया है जाचकर उचित कारवाई की जाएगी बात हुई है चाभी दे दिजिए हमारा 10 तारी को भी खालि किया थे इसी महिना में 10 तारी को खालि ता ये अ buyन धार ने दिए नहीं है पास हम नहीं और जो करना कर ले कि ऑनाओ नाउना बोले, जो नुम को बताया, इसके बाद बोले किया उंको जो करना कर ले ना, तिक्वर मारने के लिए नी जा पता फिस्तोल भी था, वगहिए घर में घुश के इमारा गया हूँ, अपाइब हुआ है उसको भी धक्का मुकी कर दिया मेरे छोटे भाई को युमारा नोग पांचे लड़का था दिन भाई था रहूल पासवान अरुन पासवान अरविन पास ना मारबिट क्या हुआ किसी नहीं अब का फिर्म दूंस तो कम आंधो 1951 boats को के अनुद नहीं किया हुसी का कुणनश लेकर के हमको कहीघ खाली करवाया कि तो फ्राद्र अब लोग क्या खें श्त्सके बाद में अपना जान बचाने के लिए धनसार थाना ममी को लेकर भागे उसके बाद थाना रिपोर्ट दिये